मेरा नाम है शौर कौशित आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पे फ्रेंड्स आज में आप लोगे लाया हूँ एक वाइलेस कीबोर्ड और माउस का सेट जो है आईबॉर कंपनी का जिसका प्राइज एटीन हंडेड रुपीज है तो यह है वो वाइलेस कीबोर्ड औ तो इसका आप लोग देख सकते हैं इसका प्राइज इसमें लिखा है एक टीन हंडेड रुपीज यह मैंने ओफ लाइंग खरीदा था इस वज़े सी यह मुझे थोड़ा सा सस्ता मिला है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग तो प्रेंड्स हमें मिलता है एक कीबोर्ड जिसकी लेंद कुछ इस टाइप भी होती है इसके उपर यहां पे एक शाइनी फ्रेंशिंग है तो आप लोग इस इबोर्ड देख सकते हैं और यहां हमें इसके साथ मिलता है एक वाइलेस माउस का सेट तो यह है हमारा वाइलेस माउस का सेट इस पे एक आइबल कॉम्पनी का लोगो लगा है और इस पे एक शाइनी फ्रेंशिंग है इसको मैंने यूज इसको मैंने दुकान पर टेस्क करवाया था इस वज़ेसे आप लोगो लग रहा होगा कि यह पुराना है यह थोड़ा सा लग रहा है कि इसको एक बाद किसी ने यूज किया है तो आप लोग इसको देख सकते हैं इसके अंदर हमें एक 1.5 वोल्ड की बैटरी लगानी होती है जो हमें इसके सेट के साथ ही मिलती है साथी साथ हमें इसके साथ एक डॉंगल मिलता है जिसको जो यहां पे होता है तो यह होता है वो डॉंगल सारा काम पूरा कीबोर्ड और मौउस का इसी का होता है यह खो गया तो समझ लीजे आपका कीबोर्ड और मौउस का बाड़ा है यह देखिए ये हैका डॉंगल डॉंगल इसुए इसमें हमें एक 1.5 वोल्ड की बैटरी लगानी होती है और कीबोर्ड में भी हमें 1.5 वोल्ड की बैटरी लगाने होती है यहां पे तो इसके साथ हमें दो तीन बैटरी मिलती हैं जो होती है ट्यूरसल कंपनी की दो कीबोर्ड के लिए और एक माउस के लिए तो पहले हम लोग डालते हैं माउस में इसको डालने के बाद हमें इसको सिंप्ली बंग कर देना होगा और फिर यहां पे हमें एक छोटा सा ओन आफ का स्विच मिलेगा फिर जैसे हम इसको ओन करेंगे इसमें एक रेड लाइट जलेगी मैं आप लोकल पर फिर से दिखाता हूँ कुछ इस तरीके से करेंड लाइट जलेगी मतलब यह ओन हो चुका है और कुछ इस तरीके से हमें इसमें सेल डालने होंगे इसमें भी सेल डालने के बाद हमें फिर इसको क्लोस कर देना होगा इसको क्लोस करने के बाद आप अब सोचेंगे कि इसको तो बस हम लोग लाप टॉप से करनेक कर सकते हैं पर ऐसा बिलकुल नहीं है इसको हम लोग अपने मुबाइल के साथ भी कनेग कर सकते हैं इसको कनेग करने के लिए हम लोग चाहिए होता है एक एक OTG कनेकटर यह आप लोग को आफलाइन बहुत इह म electrodДаएगा जो इसको आप लोग देख सकते हैं यह कुछ इस तरीके का लगता है स्टैंड से उपर करने के बाद इस समय मैंने इसके स्टैंड्स खूले हैं यह आप देख सकते हैं यह हमारा माउस इसके नीचे हमें यह छोटे-छोटे इस टाइप के चीजे बनी मिलती है ताकि यह अराम से अपना अपना चल पाए और हमें इसके नीचे भी दो यह इस टाइप का कुछ स्पॉंस टाइप का एक चीज बनती है ताकि जिसकी वज़े से स्लिप ना हो आप लोगों ने अब कीबोर्ड और माउस को तो बहुत अच्छी तरीके से देख लिया होगा अब टाइम आता है इसको कनेक करने का मैं इसको रियल में एक्स्टी के मुपैल में कनेक करके दिखाऊंगा इसके लिए पहले हमें जो हमारा ओटी जी कनेकर होता है जो हमारा ओटी जी कनेकर होता है उसमें सिंप्ली हमें इसको कुछ इस तरीके से गुसाना होता है कुछ इस तरीके से यहाँ पर कुछ भी गड़बर ही तो समझ लीजे आपकी सब कुछ गया तो उसके बाद हमें उसके बाद हमें सिंप्ली अपने मुबाल में सिंप्ली यह ओटी जी कनेकर को हम लोग जाके इसमें जहाँ पर हम लोग अपनी चार्जिंग की केबल लगाते हैं वहाँ पर हमें इसको लगाना होगा वहाँ पर लगाने के बाद वहाँ पर लगाने के बाद अब आप मैस अपनी इसके बाद हमें लोगा देख सकते हैं कोलते हैं हमें सिंप्ली नीचे स्लाइड करना हो और जहां पर लिखा होगा आडिशनल सेटिंग वहां प एक हम लोगो एक ओटीजी कनेक्शन का ओप्शन मिलेगा जिसको हम लोको सिंप्ली ओन कर देना होगा इस ऊपर देख सकते हैं किस तरीके से शायद नीचे यहाँ पर टाइप कर रहा हूंगा तो इस तारीके से हम लोग बहुत असानी से इसमें टाइपिंग कर सकते हैं तो अगर आप लोग को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइप करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन बजाना मत भूलिएगा